तुमस्कर दोस्तों आज की कहानी है रिष्टे तोड़ देना बहुत आसान है लेकिन उन्हें बनाय रखना मुस्किल है किशन, मांगे राम और मिस्तरी एक मिस्तरी की कहानी जिसने दो लोगों के विगड़े रिष्टे सुधारने के लिए उनके खेतों के वीच पुल बना दिया किसन और मांगे राम जिगरी दोस्त थे, दोनों किसान थे और उनके खेत अगल बगल थे दोनों एक दूसरे की मदद से अच्छी खासी पैदावार करते थे गाँवालों से उनकी दोस्ती देखी नहीं जाती थी वे हमेशा उनमें फूट डालने की कोशिस करते थे उनकी कोशिस सफल हुई और दो दोस्तों के बीच फूट पड़ गई अब दोनों के काम अटकने लगे साजहदारी से काम करने के कारण दोनों अपनी चीजे एक दूसरे से बाट लेते थे लेकिन अब उन्हें दिक्कत आने लगी एक दिन मांगे राम ने अपने खेत में पानी लाने के लिए एक नाली खोदनी चाही पर उसके पास नाली खोदने के लिए आवजार नहीं थे नाली तो बनी नहीं उल्टे दोनों के खेतों के बीच एक गड़ा बन गया जिससे मांगे राम के फसल खराब होने लगी वही किसन के खेतों में पानी की कमी होने लगी एक दिन एक मिस्तरी घुमता हुआ किसन के पास आया और काम मांगने लगा किसन बोला वह जो गड़ा सामने देख रहे हो वो मेरे पड़ोसी के वज़े से हुआ है पहले हम दोनों दोस्त थे पर अब पतिद्वन्दी हैं उसने मेरे खेतों को खराब करने के लिए सारा पानी अपने खेतों में भर लिया है और चाहता है कि मेरी फसल सुख जाए तुम दोनों खेतों के बीच एक दीवार बना दो तब तक मैं सहर से आता हूँ साम को खेत पर लोड़ते ही किसन की आँखे फटी की फटी रह गई मिस्त्री ने दीवार की बजाय दोनों खेतों की बीच लकड़ी का पुल बना दिया जिससे गड़े में फसा पानी दोनों की खेतों में बराबर बराबर बढ़ गया किसन उस बढ़ाई को डाटता इससे पहले ही मंगे राम दोड़ते हुए आकर उसे गले लगा लिया और माफि मांगते हुए बोला यही हमारे रिस्ते की निसानी है अगर छोटा भाई गलत रास्ते पर भी चला जाया तो बड़ा भाई उसे वापस सही रास्ते पर ले आता है दोस्तों कहानी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें सेयर करें कमेंट करें और हमारी कहानीों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सस्क्राइब करें बहुत बहुत धन्यवाद